हेलो एवरीवन, मैं नील हूं और आप देख रहे हैं Indigo civil services YouTube channel. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बिहार के वन एवं वन जीव संरक्षण को। तो चलिए कंटेंट को शुरू करते हैं। बिहार में प्रति व्यक्ति वन भूमि का औसत 0.01 हेक्टेयर है, जो कि राष्ट्रीय औसत 0.08 हेक्टेयर से बहुत कम है। बिहार की वनस प्राकृतिक वनस्पति में मुख्यतः पर्णपाती किस्म के वन पाए जाते हैं। बिहार वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल वन क्षेत्र कुल भौगोलिक क्षेत्र का सात दशमलव आठ चार प्रतिशत है। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में लगभग सात हज़ार तीन सौ अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर में वन फैले हुए हैं। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र सात हज़ार चार सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर है, सात दशमलव नब्बे प्रतिशत है, जो कि जिसमें रक्षित वन नौ दशमलव इकतीस प्रतिशत, संरक्षित वन तिरासी दशमलव जीरो आठ प्रतिशत और अवर्गीकृत वन सात दशमलव इकसठ प्रतिशत है। बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तीन दशमलव चार चार प्रतिशत अभ्यारण्य के अंतर्गत आता है। राज्य में वन का कुल कार्बन भंडार छप्पन दशमलव आठ आठ एक मिलियन टन ब्रैकेट में दो सौ आठ दशमलव छप्पन मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर है, जो देश के कुल वन कार्बन का जीरो दशमलव सात नौ प्रतिशत है। वर्ष 2015 में वनों के अंदर जल निकाय का विस्तार चौवालीस वर्ग किलोमीटर है, जो वर्ष 2005 के बावन वर्ग किलोमीटर की तुलना में आठ प्रतिशत आठ वर्ग किलोमीटर कमी दर्शाता है। बिहार में 120 सेंटीमीटर की समवृष्टि रेखा शुष्क पर्णपाती वन व आर्द्र पर्णपाती वन के मध्य सीमा निर्धारित करती है। बिहार के वनों को मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, ऊपरी हिमालय एवं तराई वन। इस प्रकार का वन चंपारण जिले के सोमेश्वर व दून की श्रेणियों तथा सहरसा व पूर्णिया के तराई क्षेत्र में पाया जाता है। यहाँ उपोष्ण अर्ध पर्णपाती वन पाए जाते हैं। प्रमुख वृक्षों में साल, शीशम, तून, खैर, चीड़ व पाइन, बहुत कम मात्रा में सेमर आदि घासों की सवाई, हाथी घास, नरकट एवं झाऊ की घनी झाड़ियाँ भी पाई जाती हैं। द्वितीय पॉइंट, शुष्क पर्णपाती वन। ये वन बिहार के प्रमुख मध्यवर्ती भाग एवं दक्षिण पठार के पश्चिम भाग पर कम वर्षा के क्षेत्र में विस्तृत है। प्रमुख वृक्ष हैं अमलतास, शीशम, खैर, बहेड़ा, पलाश, महुआ, साल, बबूल एवं अन्य झाड़ियाँ। मैदानी भागों में उपवन का पार्कलैंड तथा फलादार वृक्षों के बगीचे, जो कि सामान्य तौर पे आम व लीची के हैं, वो भी पाए जाते हैं। बिहार में वन उत्पादन तथा एकत्रीकरण का विपणन बिहार राज्य निकास नि, विकास निगम करता है।
राज्यों में वन प्राणियों के लिए संरक्षण कार्यक्रम। बिहार में प्राकृतिक वनों का कुल क्षेत्रफल तिहत्तर हजार तिहत्तर सौ अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर है, जिसमें वन प्राणियों के संरक्षण एवं संवर्धन हेतु तीन हज़ार सात सौ बारह दशमलव तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में प्राकृतिक वन, जिसमें ए जीरो एक बाघ अभ्यारण्य, एक गंगेय डॉल्फिन आश्रय शैली, छः वन प्राणी आश्रय शैली एवं पाँच अन्य पक्षी आश्रय शैली के रूप में अधिघोषित हैं। तीन पक्षी आश्रय आश्रयणीय क्रमशः कांवर झील पक्षी आश्रय शैली, जो कि कांवर ताल के नाम से भी जाना जाता है, कुशेश्वर स्थान पक्षी आश्रयणी एवं सलीम अली जुब्बा बरे बरेला जिला पक्षी आश्रयणी, जो कि बरेला ताल से भी के नाम से भी जाना जा, जाता है, प्रमुख वेटलैंड के रूप में चिन्हित है। राज्य सरकार ने बोधगया में पिपरघट्टी में बुद्ध वाटिका नामक तथा अररिया में कुशियार गांव में एक जैव विविधता पार्क का निर्माण किया है। राज्य में गया राज्य के गया में राजकीय वन प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना भी करी गई है। वाल्मीकि बाघ आरक्षण पश्चिमी चंपारण में स्थित यह एकमात्र राज्य का बाघ आरक्षण है। इसका कुल क्षेत्रफल आठ सौ निन्यानवे दशमलव अड़तीस वर्ग किलोमीटर है। इसमें बाघ के अलावा तेंदुआ, भालू, चीतल, सांभर इत्यादि जैसे कई वन्य प्राणी निवास करते हैं। वर्ष 2018 में कराए गए सर्वेक्षण के अनुसार यहाँ बत्तीस बाघों के निवास करने के प्रमाण मिले हैं। वाल्मीकि बाघ परियोजना के विकास हेतु बाघ संरक्षण योजना तैयार भी की गई है, जिसे भारत सरकार द्वारा स्वीकृति दे दी गई है। कैमूर वन प्राणी आश्रयणी में केंद्र प्रायोजित integrated development of wildlife habitat के अंतर्गत वन्य प्राणी प्रबंधन से संबंधित क्रियाकलापों के साथ साथ इको विकास के तहत अधौरा के दूरस्थ पठारी क्षेत्र में ग्रामीणों के पशु संसाधन की उत्पादकता उन्नयन की एक पायलट योजना प्रारंभ की गई है। राजगीर में एक वन्य प्राणी सफारी और एक नेचर सफारी की स्थापना की गई है। राजगीर जू सफारी बिहार का पहला जू सफारी है। राजगीर के नेचर सफारी का उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री द्वारा 26 मार्च 2011 को किया गया। पटना विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है। संजय गांधी जैविक उद्यान की स्थापना पटना में एक सौ तिरपन एकड़ में की गई है। यह उद्यान गैंडा प्रजनन में एशिया का सबसे बड़ा व विश्व का दूसरा सबसे बड़ा केंद्र है। उद्यान राज उद्यान राज्य का पहला पॉलीथीन प्लास्टिक निषेध क्षेत्र है। उद्यान में पौधे के संरक्षण हेतु कैक्टस हाउस और ग्रीन हाउस स्थापित भी किए गए हैं। बिहार के वन जीव आश्रयणी और या फिर आप उसको कह सकते हैं आरक्षण।
देखिए, सबसे पहला है इसमें वाल्मीकि बाघ आरक्षण, जो कि सात आठ दो हज़ार बारह को स्थापित किया गया था पश्चिम चंपारण में। उदयपुर वन प्राणी आश्रयणी है, पश्चिम चंपारण में है। कैमूर वन्य आश्रयणी कैमूर व रोहतास में है। गौतम बुद्ध वन प्राणी आश्रयणी कैमूर, माफ़ कीजिएगा, गया में है। भीम बांध वन्य प्राणी आश्रयणी मुंगेर में है। पंत वन्य प्राणी आश्रयणी नालंदा में है। विक्रमशिला गैंगई गैंगेटिक डॉल्फिन आश्रय आश्रयी भागलपुर में है, जो देश का पहला गैंगई डॉल्फिन आश्रयणी है। नागी डैम पक्षी आश्रयणी जमुई में है। नकटी डैम पक्षी आश्रयणी जमुई में है। कांवर झील पक्षी आश्रयणी, जिसको हम कांवर ताल के नाम से भी जानते हैं, बेगूसराय में है। कुशेश्वर स्थान पक्षी आश्रयणी जो कि हमारा दरभंगा में है। सलीम अली जुब्बा सहनी बरेला झील झील पक्षी आश्रयणी, जिसको बरेला ताल के नाम से जाना जाता है, वैशाली में है। रजौली वन्य प्राणी आश्रयणी जो कि नवादा में स्थित है। ध्यान दीजिएगा, सब एक पॉइंट, पहला पॉइंट, सभी आश्रयणियों एवं बाघ आरक्षण के लिए सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश के आलोक में जीरो से लेकर के दो किलोमीटर की वन सीमा में इको सेंसिटिव जोन घोषित करने हेतु प्रस्ताव भारत सरकार को पर्यावरण एवं वन्य विभाग बिहार सरकार द्वारा तेरह फरवरी 2013 द्वारा भेज दिया गया था। उक्त तेरह आश्रयणियों या फिर बाघ आरक्षण में से वाल्मीकि बाघ आरक्षण, कैमूर वन प्राणी आश्रयणी, कुशेश्वर, गौतम बुद्ध, भीम बांध, उदयपुर, राजगीर, बरेला झील, विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन के प्रबंध योजना को भारत सरकार द्वारा स्वीकृति दे दी गई है। द्वितीय पॉइंट, राज्य में सरे सरेयामन पक्षी विहार जो कि बेतिया में है, गोगाबिल पक्षी विहार जो कटिहार में है, सुयान पक्षी विहार जो भोजपुर में है, बक्सर पक्षी विहार जो कि बक्सर में है और परमान डॉल्फिन अभ्यारण्य जो अररिया में स्थित है, राज्य द्वारा अधिघोषित सूची में शामिल नहीं है। इसका स्रोत है पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार सरकार के द्वारा। उसके बाद यहाँ पर कुछ भी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, लेकिन लास्ट में एक पॉइंट ये बनता है कि बिहार में वनों की स्थिति, इसको ध्यान से देख लेना है। ग्रीन वास क्षेत्र के अं-, अंदर वन आच्छादन अति सघन वन का 314 वर्ग किलोमीटर है, मध्यम सघन वन दो हज़ार चार सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर है और खुला वन 2060 वर्ग किलोमीटर किलोमीटर है। ग्रीन वास क्षेत्र से बाहर वन आच्छादन देखा जाए तो अति सघन वन 19 वर्ग किलोमीटर है, मध्यम सघन वन आठ सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर है और खुला वन 1702 वर्ग किलोमीटर है। और यही था हमारा आज का इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि रिलेटेड था हमारा बिहार वन एवं वन्य जीवन आरक्षण से।